हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Priya beauty and health tips में। दोस्तों, हम सभी लोग वेट लॉस करना चाहते हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक हर्बल टी जो कि बहुत से लोग लेते हैं पर बहुत ही कम लोगों को पता है। स्पेशली साउथ में ये जो टी है बहुत से लोग लेते हैं, क्योंकि साउथ में ये फूल जो आप यहाँ पे देख रहे हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। हमारे इधर भी बहुत होते हैं, पूरे इंडिया में भी ये फूल पाए जाते हैं। सो, ये जो फूल है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं इसे कहते हैं hibiscus flower. मराठी में इसे कहते हैं जासवंत और हिंदी में इसे कहते हैं गुड़हल के फूल। आप सभी जानते हैं होंगे कि आयुर्वेद में गुड़हल के फूल के बहुत सारे फ़ायदे हैं, ना केवल इसके वेट लॉस में बल्कि ये जो फ्लावर है वो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारे हेयर्स के लिए बहुत अच्छा होता है, बालों के लिए, आँखों के लिए, पूरे बॉडी के लिए ये फ्लावर बहुत अच्छा होता है। पर ये टी लेने से पहले ये टी कौन-कौन नहीं ले सकता है मैं पहले ही बता देती हूँ। जो लोग जो औरतें प्रेग्नेंट हैं वो ये नहीं ले सकते हैं, जिनकी हार्मोनल हार्मोनल कोई थेरेपी चालू है वो लोग ये नहीं ले सकते, और जिनको लो बीपी की समस्या है वो लोग ये टी ना ले, क्योंकि जो गुड़हल की टी है वो बीपी लो करने का काम करता है। यानी जो हाई बीपी वाले लोग रहेंगे उनके लिए ये टी बहुत ही असरदार होगी। साथ ही में जो थायराइड के पेशेंट होंगे जिनको अपना वेट लॉस करना बहुत ही हार्ड हो रहा होगा तो वो लोग ये टी को ले सकते हैं और उससे बहुत फ़ायदे मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि ये टी कैसे बनाना है। इसके लिए हमें लगेगा, अगर एक कप आप बनाना चाहते हैं तो दो से तीन हिबिस्कस के फ्लावर चलेंगे। दो से तीन ना हो, एक भी हो बड़ा वाला तो भी चलेगा। तो मैंने यहाँ पे तीन फ्लावर पिक कर लिया, आप देख सकते हैं। आपने बहुत बार इसे देखा होगा गणेश जी पर इस पे इसे चढ़ाते हैं। तो आपको क्या करना है, इसके पेटल्स निकाल लेने हैं और इसे अलग कर देना है। ये जो बीच का फ्लावर है इसे अलग करना है, ये जो स्टेमन है ये हमें इसमें इस्तेमाल नहीं करना है। अब हमें क्या करना है कि गैस पर गर्म पानी उबालने के लिए रख देना है और गरम गरम पानी इसके ऊपर डालना है, या फिर उस गरम पानी में ये जो पत्ते हैं वो डालने हैं। तो यहाँ पे मैं गरम पानी ले लेती हूँ और इस पर डालती हूँ।
चम्मच से एक बार इसे हिला लीजिए। आप देखेंगे कि थोड़ी देर में ये पत्ते अपना कलर छोड़ने लगेंगे। इसे थोड़ा ढककर रखना पड़ता है दो से पाँच मिनट के लिए। तीन मिनट लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये जो पेटल्स थे उसका कलर पूरा उतर गया है। इसमें डार्क जामुनी कलर का ये दिखने लग गया है। मैं अब आपको ये पत्ते आपको निकाल लेना है इसमें से पूरे। देखिए कितना सुंदर कलर आ चुका है। अब मैं आपको एक ग्लास में से पोर करके बताती हूँ। ये देखिए, अब आपको क्या करना है, एक नींबू लेना है और उसे आधा काट लेना है। तो ये देखिए, मैंने इसे आधा काट लिया है। आपको बस चार से पाँच बूंदे नींबू के रस की इसमें डालनी है। और अब आप इसका मैजिक देखिए और इसका कलर देखिए क्या से क्या टर्न हो जाता है। देखिए, अब ये कलर जामुनी से डार्क रेड की तरफ मुड़ते जा रहा है। आपको इसे बस एक बार मिक्स कर लेना है और ये देखिए, तो ये सुंदर सा सिंपल सा ड्रिंक ये आपके लिए वेट लॉस के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। ये क्यों वेट लॉस कराता है? क्योंकि इसमें होता है भरपूर मात्रा में विटामिन सी और फाइटोकॉलमीन्स जो और जिंक जो हमारे पूरे बॉडी के मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारे हाई बीपी को नॉर्मल में लेके आता है, इसलिए लो बीपी वाले लोग इसे ज़्यादा ले नहीं सकते। तो इस फ्रेश ड्रिंक को आप पीजिए, रोज़ाना अपने डाइट में शामिल कीजिए और एक से दो महीने के बीच में देखिए आपका जल्दी से वेट लॉस होने लगेगा। जो लोग थायराइड के पेशेंट हैं जिनका वेट लॉस नहीं होता है वो लोग भी इजीली इससे वेट लॉस कर सकते हैं। थायराइड के पेशेंट जिनका थायराइड बहुत बड़ा हुआ रहता है वो लोग भी इसे बहुत जल्दी आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जिंक होता है जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। इसमें विटामिन सी होता है और ऊपर से हमने जो नींबू के रस डाले हैं उसमें भी विटामिन सी होता है। बहुत मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे बॉडी को मिलता है। तो ये एक डिटॉक्स ड्रिंक है जो आपको रोज़ाना लेनी चाहिए। सुबह की रोज़ाना चाय की जगह पे अगर आप इसे लेंगे तो आप बहुत ही जल्द अपना वेट लॉस कर पाएंगे। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ड्रिंक कैसे लगी, और चाहे तो आप इसमें थोड़ा सा अदरक भी डाल सकते हैं।
बस टेस्ट के लिए, या आपके ऊपर डिपेंड है इसे डालना है या नहीं। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.